हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro Android mobile phone में आप अपने फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है अपने आप ही ऑटो टच करने लग जाता है ना, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको एक बार चेक करना है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं, जिसमें से एक ऑटो टच की प्रॉब्लम होती है। तो आपको अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है यानी आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है, ठीक है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो अभी आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, किसी भी ऐप को आप उंगली से दबा के रखेंगे ना, एक छोटा सा पेज आएगा। इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। इसके अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले से क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका डिलीट ऐप डेटा का पेज आएगा, इसमें आपको डिलीट का बटन या ओके का बटन दिखेगा, इसे टैप करना है। आपका नीचे की साइड ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब आपको अगला काम ये करना है, एक बार आपको अपने फोन को ना रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के लिए फोन का साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा, ठीक है, इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से हमारे मोबाइल फ़ोन की एंड्रॉइड सिस्टम की बहुत सारी कमियां जो है वो दूर हो जाती है। फ़ोन को एक बार जो रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को भी आप, आपको अपडेट करना है। कैसे? देखिए, आप अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करिए, इसमें आपको सबसे ऊपर प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ये नीचे की साइड मैनेज ऐप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको अपडेट अवेलेबल के नीचे सी डिटेल पे आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका ना ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको देखिए सभी ऐप्स आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये सभी आपके अपडेट में पेंडिंग है, यानी कि अपडेट नहीं है, तो इन सभी को अपडेट कर लीजिए, ठीक है ना। इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस काम नहीं करता है, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे की साइड सिस्टम पर आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये Erase all data factory reset पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो ऑटो टच की प्रॉब्लम है वो अभी आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आपको फ़ोन को है ना रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। इन दो काम को आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको ये मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी फ़ोन की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है ऑटो टच की, तो करना क्या है आपको, देखिए आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से ऑटो टच की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।